हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं महक आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने channel new kitty games with Mahek में। दोस्तों एक बार फिर से हाजिर हूँ एक बहुत ही प्यारी सी गेम लेकर। क्या नाम है? कैलेंडर खाना दो। बहुत ही फेमस डायलॉग है मिस्टर इंडिया का। तो चलिए गेम शुरू करते हैं, लेकिन प्लीज़ प्लीज़ उससे पहले वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करो और नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर दबाना। जैसे ही कोई भी गेम आएगी ना, नोटिफिकेशन बेल प्रेस किया होगा तो आप तक वीडियो जल्दी से पहुंच जाएगा। तो चलिए इस गेम के लिए क्या करना है, ये है कैलेंडर खाना दो। मतलब जिस जैसे मिस्टर इंडिया में खाना मांगते थे सारे बच्चे और ज़ोर ज़ोर से चम्मच बजाते थे, तो उसी बेस पर थोड़ा सा गेम है। तो इसमें करना क्या है, आपको कुछ चिट्स बनानी है। Group game है, साथ में खेलेंगे, ठीक है। तो ये मैंने कितनी चिट्स बनाई हैं फ़िलहाल, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ लोगों का मैं आपको गेम बताती हूँ। तो ये सारी चिट मैंने बनाई हैं। अब हर कोई एक एक चिट उठाएगा, पता चल जाएगा कि इसमें क्या लिखा हुआ था। One two three four five six seven eight, ठीक है। हर किसी ने इसमें से एक एक चिट उठाई। अब उसके बाद सपोज़ सबके पास एक एक पानी का ग्लास आपको रख देना है, ठीक है। होटल में जाएंगे तो होटल वाले पानी देते हैं, तो हर एक के पास एक एक ग्लास होना चाहिए अपना। अगर घर पे हैं तो घर पे भी आपको एक एक ग्लास भर के रखना है अपने आगे। तो सपोज़ ये ग्लासेस हैं, मैं रख देती हूँ फ़िलहाल, हम इसको ग्लास मान के चल रहे हैं। अब ग्लास तो नहीं रख सकती हूँ, फिर गिर जाएगा पानी वानी, इसीलिए आपको डेमो के लिए मैं ऐसे वैसे ही बता रही हूँ, ठीक है। ये सबके पास अपना अपना एक ग्लास है, ये समझ लेते हैं हम लोग। अभी करना क्या है, हर कोई अपनी अपनी चिट खोलेगा। अब देखते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। इसमें क्या लिखा है, कैलेंडर खाना दो, ठीक है। तो ये सिंपली यही रहेगा, कुछ भी नहीं होगा इसका। कैलेंडर खाना दो, इसका भी यही लिखा है। कैलेंडर खाना दो, इसका भी यही लिखा है। कैलेंडर पानी दो, ठीक है। गेम क्या है, कैलेंडर खाना दो, लेकिन एक चिट में लिखा हुआ होगा कैलेंडर मुझे प्यास लगी है पानी दो, और उसको बोलना भी ऐसे ही है जैसे ये थोड़ा सा फनी भी लगे, ठीक है। अभी चलो इसने खोला, अभी इसको देखते हैं कि इसमें क्या है। इसमें लिखा है कैलेंडर खाना दो, इसमें इसमें भी कैलेंडर खाना दो। एक चिट में कुछ और लिखा हुआ है, कैलेंडर खाना दो, और देखो इसमें लिखा है कैलेंडर, यानी ये वाला Kitty मेंबर कैलेंडर है बाकी सब में लिखा हुआ है कैलेंडर खाना दो, केवल एक ये वाला बोलेगा, हर कोई बोलेगा कैलेंडर खाना दो, उनको चम्मच बजाना है तो चम्मच भी बजा सकते हैं थोड़ा सा मज़ा करने के लिए। ये बोलेगा कैलेंडर मुझे प्यास लगी है पानी दे दो, ठीक है। तो कैलेंडर ये है, अभी इसको अपना ग्लास इसको दे देना पड़ेगा पानी से भरा हुआ। अब ये हो गया गेम से आउट, ठीक है, ये वाला कैलेंडर गेम से आउट हो गया। लेकिन चिट यही रहेगी, यहाँ पर हम एक खाना दो वाली चिट हटा देंगे क्योंकि Kitty मेंबर कम होता जा रहा है, तो एक चिट हमको हटानी है। हमको किसकी चिट हटानी है? हमको उठानी है, हटानी है कैलेंडर खाना दो की, ठीक है। तो अभी हमारे पास इतने ही Kitty मेंबर बचे हैं और इसका ग्लास इसके पास चला गया है पानी का। अभी हम वापस से ये चिट्स बंद करेंगे और इनको उछालेंगे, ठीक है। अच्छे से शफल किया, एक एक चिट सबने ले ली, किसी ने ये ली, ये ली, ये ये इधर, ये इधर, ये देखो अभी कंप्लीट हो गई क्योंकि हमने एक मेंबर के साथ एक चिट हटा ली। अभी देखते हैं कि किसके पास क्या है। ये कैलेंडर पानी दो, ठीक है। अभी कैलेंडर खाना दो, कैलेंडर खाना दो, ये कैलेंडर है और ये ये तीनों ऑब्वियसली कैलेंडर खाना दो ही होंगे, ठीक है। ये खाना दो, ये खाना दो। अभी इसको बोलना है कैलेंडर को कि कैलेंडर मुझे प्यास लगी है पानी दे दो, ठीक है। तो ये वाला कैलेंडर अपना ये ग्लास इधर दे देगा और यहाँ पर जो भी Kitty मेंबर था वो आउट हो जाएगा। तो अभी ये आउट हो गए, तो इसमें से हम अब एक चिट्ठी हटा देंगे, ये चिट हटा दी, बाकी सारी चिट ऐसे ही रही, ठीक है। अभी मैं थोड़ा सा ऐसे ही शफल करके आपको बता देती हूँ जल्दी से, ठीक है। अभी कैलेंडर खाना दो, कैलेंडर खाना दो, कैलेंडर खाना दो, कैलेंडर पानी दो और कैलेंडर ये है। तो ये अपना ग्लास इसको दे देगा और ये हो जाएगा ये वाला Kitty मेंबर गेम से आउट। एक चिट हम निकाल देंगे अब गेम से बाहर। अभी वापस से शफल होगा, सब ले लेंगे। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी से सबको उछाल के अच्छे से दिलवानी है आपको। सपोज ये हो गया, ठीक है। अभी कौन है कैलेंडर? कैलेंडर है ये, पानी तो कौन है? ये रहा। अभी इसको अपनी यहाँ पर दे देनी है और ये हो जाएगा गेम से आउट, यानी एक चिट हम ये वाली हटा देंगे। अभी ये चार बचे, हम अच्छे से उछाल के करते हैं, चार का गेम बचा है, ठीक है। अब देखते हैं कैलेंडर खाना दो, ये कैलेंडर, ये कैलेंडर पानी दो और ये कैलेंडर खाना दो, ठीक है। तो इसको, ये कैलेंडर है ना, कैलेंडर के पास अभी देखो दो ग्लास हैं, दो ग्लास हैं और इसको भी दो ग्लास हैं। इसको अपना एक ग्लास दे देना है, लेकिन अभी ये गेम से आउट नहीं होगा क्योंकि इसके पास एक ग्लास है। जब तक किसी के पास अपना ग्लास कम नहीं हो जाता है तब तक वो आउट नहीं होगा, तो ठीक है। इसके बाद चिट उछा उछालेंगे। अभी यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लग सकता है। ये कैलेंडर, ठीक है, तो इसने अपना दे दिया किसको, इसको। अभी ये गेम से आउट हो गया, ये एक चिट निकाल देंगे। अगर ये तीन ही लास्ट में बचते हैं तो फर्स्ट सेकंड थर्ड कैसे डिसाइड होगा? इसके पास भी तीन है, इसके पास भी तीन है, इसके पास दो हैं, तो इन दोनों में से हम फर्स्ट और सेकंड निकाल लेंगे चिट लगाकर कि कौन जीतेगा।
और ये तो ऑब्वियसली थर्ड ही होगा, तो इनमें से फर्स्ट सेकंड डिसाइड हो जाएगा। अगर किसी के पास चार ही हो जाते हैं, किसी के पास तीन है, तो वो फर्स्ट, वो सेकंड और वो थर्ड। तो इस तरीके से ये गेम है। गिलास ख़त्म होते ही वो Kitty game मेंबर गेम से आउट हो जाएगा, लेकिन अगर उसके पास तीन ग्लासेस हैं, दो ग्लास हैं, तो वो अपना एक ग्लास दे देगा, लेकिन तब तक वो आउट नहीं होगा जब तक कि उसका ग्लास ख़त्म नहीं होता है। तो I hope game समझ गए होंगे कैसे खेलनी है। तो लास्ट में इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि तीन तीन ग्लास होंगे तो इस तरीके से जाना तो पॉसिबल नहीं लगेगा, लेकिन अगर लास्ट में तीन मेंबर बचे हैं और किसी के पास चार हैं तो वहीं पर ही गेम आप समझ जाना कि बस ओवर, वहाँ पर गेम ख़त्म कर देना है आपको। एक के पास चार हैं, एक के पास तीन है, एक के पास दो हैं, तो वहाँ पर ही गेम ख़त्म। तो चलिए खेलिए आप भी, बहुत मज़ा आएगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।